हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Rawal concept में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि हड़प्पा सभ्यता हमारी चल रही है, तो हड़प्पा सभ्यता में अब जो हम पढ़ने वाले हैं हड़प्पा सभ्यता का विस्तार पढ़ेंगे। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का <clears throat> विस्तार कि हड़प्पा सभ्यता कहाँ से लेके कहाँ तक विस्तारित थी और अब वर्तमान में <clears throat> क्या प्रोग्रेस है इसकी। ठीक है, <clears throat> सभी कुछ पढ़ेंगे बहुत अच्छे से, बहुत डिटेल में। <clears throat> सभी एग्जामों के लिए ये उपयोगी होती है, चाहे यूपी लेखपाल हो, चाहे आपका यूपी पुलिस हो, एसआई हो, मोस्टली अधिकतर एक दो क्वेश्चन आ ही जाता है। ठीक है, और आपका यूपी पीजीटी के हिसाब से तो ये हम अपने क्लास चला ही रहे हैं। साथ में जितने भी फैक्चुअल <clears throat> चीज़ें हैं वो सारी कुछ कवर करी हुई है मैंने, जितने भी वनडे एग्जाम होते हैं उसके हिसाब से। ठीक है, बहुत ज़्यादा कॉल आ रही थी मेरे स्टूडेंट्स की कि सर आप कुछ ऐसे हिसाब से करो इनको कि जो हमारा कुछ कुछ वीडियो ऐसी रखो जो इम्पोर्टेंट हो प्राचीन भारत की, कि हमारे को भी कवर करें। तो मुझे पता था, मैंने उनको बोला हुआ था कि भाई जब से आपके हिसाब से तैयारी, जब क्लासेस स्टार्ट होंगी मैं आपको वहाँ से पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है, तो सभी बच्चे वो भी ध्यान दें जिन्होंने मुझसे डिमांड करी थी सर इस तरह से पढ़ाएं, तो मैं उस तरह से भी पढ़ाऊंगा, लेकिन मेरा जो मेन है पीजीटी वो मेरा पूरा फोकस रहेगा। ठीक है, तो जिस जिस क्लास में मुझे ज़रूरत होगी मैं बता दूंगा। सभी जो मुझसे जुड़े हुए हैं ऑफलाइन, ठीक है, वो आएँ और नोट्स अपने बना लें। अच्छा, पीजीटी के हिसाब से हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो दो पार्ट्स रखेंगे। ठीक है, जो दूसरा पार्ट होगा वो किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा होगा इतनी डेप्थ में, इतना समझा के। ठीक है, तो भूमिका बनानी हम स्टार्ट करेंगे, जो मोस्टली अब सभी अधिकतर बच्चे जानते हैं इसको, जो मैं पढ़ाने जाऊंगा अधिकतर बच्चे जानते हैं। ठीक है, कुछ नया नहीं है <clears throat> लेकिन फिर भी तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। तो वीडियो को पूरा देखा करें, अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। सब्सक्राइब और शेयर तभी करें जब पसंद आए। ठीक है, बिंदास मैं बोलता हूँ कि अच्छे से जब आपको पसंद आए कमेंट करें, कोई क्वेरी है, कुछ भी है, अच्छा खराब कुछ भी है, बताएं जरूर। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, हड़प्पा सभ्यता का उदय <clears throat> कहाँ हुआ, कैसे हुआ, खोज हमने अच्छे से पढ़ी। ठीक है, लेकिन अस्तित्व में जिधर आई अब और कहाँ से लेके कहाँ तक इसका विस्तार हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये हमको पता है, हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था, इससे पहले हमने ताम्रपाषाण पढ़ा था। ठीक है, तो हम जो मान के चलते हैं, ये मान के चलते हैं कि हड़प्पा सभ्यता का जो उदय हुआ किस पर हुआ, ताम्रपाषाण जो पृष्ठभूमि थी, ठीक है, ताम्रपाषाण की जो संस्कृति थी उसके ऊपर हुआ। ठीक है, मतलब उसके बाद हुआ। ठीक है, या उसके आ, <clears throat> उसने जो है ताम्रपाषाण जो सभ्यता थी उसने विकास करा, धीरे धीरे वो आगे बढ़ी। <clears throat> क्योंकि जब हमने देसी मत और विदेशी मत पढ़े थे तो विदेशी मत का काट हो चुका था कि भैया बहुत ज़्यादा अंतर था। कुछ विदेशी लोग जो कि ये मान के चलते थे कि भैया ये सभ्यता विदेशी सभ्यता है, तो उन्होंने कुछ प्रमाण दिए, ठीक है, लेकिन उनका जो है उनके कुछ अपवाद थे। जैसे मेसोपोटामिया में मंदिर के साक्ष्य थे तो वहाँ मंदिर के साक्ष्य नहीं है, वहाँ <clears throat> व्यवस्थित सभ्यता थी तो यहाँ पर सॉरी विदेशों में अव्यवस्थित सभ्यता थी तो यहाँ पर व्यवस्थित रूप से थी, ठीक है। वहाँ पे जाली वगैरह मतलब जो जल निकासी का जो वो था तरीका था वो इतना अच्छा नहीं था, व्यवस्थित नहीं था, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था, बहुत अच्छी तरह से व्यवस्थित था सब कुछ, ठीक है। तो उनका <clears throat> बातें खंडित हो रही हैं, ठीक है। हमारे पास तर्क हैं जो, जो प्रमाणित करते हैं कि भैया आपकी बात नहीं है सही, लेकिन जो भारतीय लोग हैं जो बोल रहे हैं कि भैया ये हमारी देसी ही संस्कृति, देसी संस्कृति से ही ये धीरे धीरे डेवलप होकर अच्छी सुव्यवस्थित रूप से बनी थी, ठीक है। तो इसी आधार पर हम ये कहते हैं कि ताम्रपाषाण पृष्ठभूमि से ही हड़प्पा सभ्यता का उदय हुआ, ठीक है। अब उदय का किधर साइड में हुआ? उदय किधर हुआ? भारतीय महाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में, भारतीय महाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में। पश्चिमोत्तर भाग का मतलब हो गया, देखो ये हो गया पश्चिम, ये हो गया उत्तर। और भारतीय महाद्वीप में आपको पता है, भारतीय महाद्वीप का मतलब भारत तो होता नहीं है, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, <clears throat> ये अफगानिस्तान, ठीक है, ये सबको मिला के भारतीय महाद्वीप बोलते हैं, ठीक है। तो कहाँ होता है इसका? इस दिशा में होता है, तो हम इसको बोलते हैं पश्चिमोत्तर, पश्चिम और उत्तर, ठीक है। तो इस क्षेत्र में हमारी इस सभ्यता का विकास होना प्रारंभ हुआ था, ठीक है। विस्तार बहुत बड़ा है, लेकिन जो हम बात कर रहे हैं भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में क्या हुआ, इस सभ्यता का उदय होना स्टार्ट हुआ। तो ये हो गई हमारी आज की थोड़ी सी भूमिका, ठीक है, कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे इसका विस्तार प्रारंभ होना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं फिर। इस परिपक्व हड़प्पा सभ्यता का केंद्र, जब हड़प्पा सभ्यता विकास होते होते वो अपनी परिपक्व अवस्था में आ गई, ठीक है, अपनी परिपक्व अवस्था में आ गई, तो उसका जो केंद्र स्थल था, जो मेन पॉइंट था, जिस समय वो अपनी परिपक्व अवस्था में थी, तो वो कौन सा था? तब वो था पंजाब और सिंधु में, सिंधु में मुख्यतः सिंधु घाटी, ठीक है, यहाँ पर वो अपने परिपक्व रूप में दिखाई दे रही थी, ठीक है। उसके बाद यहाँ से उसका विस्तार होना स्टार्ट होता है, किधर किधर दिशा में? दक्षिण दिशा में और पूर्व की दिशा में, ठीक है, दक्षिण दिशा में और पूर्व की दिशा में। परिपक्व होने के बाद उसने थोड़ा सा और विस्तार करना स्टार्ट करा, किधर किधर? दक्षिण में और पूर्व में, ठीक है। तो अब इसका पूरा विस्तार हो गया, ठीक है, अब पूरा विस्तार हो गया, हमने समझ ली कि भैया हड़प्पा सभ्यता जहाँ तक जानती वहाँ तक जा चुकी। अब बात आती है <clears throat> कि भाई जब हम खुदाई करते हैं हमें कैसे पता चला? खुदाई वगैरह करेंगे तभी पता चलेगा, ठीक है, शोध करेंगे उसके माध्यम से ही पता चलेगा। तो देखो जब आज़ादी मतलब पाकिस्तान वगैरह ये सब बंटवारा वगैरह नहीं हुआ था, तब तक केवल और केवल मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस तक केवल हमें 40 बस्तियों का ही पता चल पाया था, ठीक है, 40 बस्तियों का ही <clears throat> पता चल पाया था। इसी के आधार पर हम इसको मानते थे कि भाई यहाँ मिलती है, ठीक है, मतलब कि केवल केवल पाकिस्तान वाले क्षेत्र में ही मिलती है, तब तक इतना मान के चल रहे थे। चलो ठीक है, ये एक बात हो गई कि जब तक उन्नीस सौ सैंतालीस तक केवल 40 बस्तियां ही थी, ठीक है, तो हम मान के चलते थे और नामकरण भी हमने उसी के आधार पर सिंधु सभ्यता वगैरह कर दिया था। चलो ठीक है, आगे देखते हैं। अब कुल तुम्हारा चौदह सौ बस्तियां, वैसे अब प्रेजेंट की बात करें, अब की बात करें <clears throat> तो कोई ये हो गया बुक का डाटा। <clears throat> अब की बात करें तो लगभग सोलह सौ के आसपास लगभग स्थल मिल चुके हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब कुल कितनी बस्तियां मिल चुकी हैं? चौदह सौ बस्तियां, ठीक है, जिसमें ये माना जाता है कि नौ सौ पच्चीस बस्तियां भारत में हैं और चार सौ पिचहत्तर बस्तियां पाकिस्तान में हैं, ठीक है। अभी इसको भी थोड़ा सा आगे और देखते हैं। देखो जो हमने ऊपर चालीस बस्तियों की बात करी, जो चालीस बस्तियां ऊपर जो हमने बात करी, ठीक है, कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक चालीस बस्तियां ही मिली। अब उन, उसमें भी बात करें तो सिंधु प्लस उसकी सहायक नदियों के आसपास ही ये केवल मिलती थी, सिंधु और उसकी जो सहायक नदियां होती थी, ठीक है, उसके आसपास ही ये केवल मिलती थी, ठीक है। मान के चलो सिंधु नदी जा रही है, ठीक है, उसकी सहायक नदियां हो गई, ठीक है, इधर से आने वाली कुछ, तो उसके आसपास ही ये बस्तियां कुछ चालीस के आसपास मिली, ठीक है, इतनी बस्तियां उसके आसपास मिलती हैं, चालीस बस्तियां। आगे देखते हैं, बाद में थोड़ा सा और खनन हुआ, थोड़ा सा और <clears throat> ध्यान दिया हमने, ठीक है, मतलब कब, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, ठीक है, अब हमने और ध्यान देना स्टार्ट करा, क्योंकि पाकिस्तान में आके तो खुदाई हम करेंगे नहीं, ठीक है, अब अपने क्षेत्र में करनी होगी। तो हमने अपने क्षेत्र में जब खुदाई वगैरह करी तो हमें पता चलता कि सिंधु प्लस गंगा के बीच मैदान में सिंधु, भाई सिंधु ये जा रही है, ठीक है, और गंगा हमारी इधर से ऐसे जाएगी, ठीक है, ऐसे जा रही है, तो इसके और इसके बीच में हमें कितनी बस्तियां मिली, हमें लगभग ग्यारह सौ बस्तियां मिली। कितनी बस्तियां मिली? ग्यारह सौ बस्तियां मिली, <clears throat> ठीक है, जिसमें कि जिसमें कि दो सौ पचास बस्तियां सरस्वती जो नदी बहती थी, इन दोनों के बीच में एक सरस्वती जो नदी बहती थी और प्लस इसकी जो सहायक नदियां थी, इसके आसपास कितनी हमें नदियां मिलती, वो बस्तियां मिलती हैं, दो सौ पचास, दो सौ पचास बस्तियां हमें मिलती हैं, ठीक है। <clears throat> ये हो गया क्लियर। अब ये भी इसमें भी जिसमें से जिसमें से कुछ गुजरात में, कुछ महाराष्ट्र में बस्तियां मिलती हैं, जिसमें से भी जो प्रणाली है सरस्वती नदी की जो प्रणाली है उसमें से भी गुजरात और महाराष्ट्र में मिलती हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अब हम इस देख लेते हैं इसका विस्तार कहाँ से लेके कहाँ तक है, किसका, सिंधु सभ्यता का, ठीक है। देखो अभी फैक्चुअल चीज के हिसाब से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है।
डाटा मैंने इधर लिखा भी है और मैप में जिससे कि इमेज आपकी बने दिमाग में, उस हिसाब से मैंने यहाँ पे हल्का सा मैप एक, ठीक है, ड्रॉ करा था आपको, जिससे कि अच्छे से समझ में आए। आगे देखते हैं हम। देखो सबसे उत्तरी स्थल जम्मू में, देखो मैंने बहुत डिटेल में लिखा है, सबसे उत्तरी स्थल किसका? हड़प्पा सभ्यता का। जम्मू में चिनाब नदी के तट पर अखुर, अखनूर के, अखनूर के निकट एक स्थान है मांडा, ठीक है। तो मैंने जम्मू में मांडा बना दिया है, ठीक है। सबसे उत्तरी पॉइंट, सबसे उत्तरी पॉइंट कौन सा है? मांडा, ठीक है। सबसे दक्षिणी स्थल कौन सा है? गोदावरी के तट पर दैमाबाद, सबसे दक्षिणी, ठीक है, तो कौन सा है? दैमाबाद, ठीक है। किसके तट पर? गोदावरी के तट पर, ठीक है, क्लियर। और इन दोनों के बीच में <clears throat> जो दूरी है 1400 किलोमीटर। आगे देखते हैं, और ये लिखी हुई है उत्तर से दक्षिण की दूरी कितनी है? उत्तर से दक्षिण की दूरी 1400 किलोमीटर, ठीक है। मांडा से दैमाबाद की जो बीच में इसका विस्तार है वो कितना है? 1400 किलोमीटर। आगे देखते हैं, सबसे पश्चिमी स्थल दक्षिण बलूचिस्तान में, कहाँ पे? दक्षिणी बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान तो आप सब सुनते रहते हो, ठीक है। दक्षिणी बलूचिस्तान में दशक नदी के किनारे सुतका गे, सुतका गैंडोर, सुतका गैंडोर नामक स्थान है, ठीक है। यहाँ ये, ठीक है, दक्षिणी बलूचिस्तान में, ठीक है। और कहाँ तक जाता है? आलमगीरपुर, मेरठ में, ठीक है, हिडन नदी के आलमगीरपुर। आगे इसमें देख लेते हैं, सबसे पूर्वी स्थल मेरठ में हिडन नदी के किनारे आलमगीरपुर, ठीक है, उत्तर प्रदेश में मतलब कि, ठीक है। तो पूरब से, सॉरी पश्चिम से पूरब के जो बीच की जो दूरी है वो कितनी है? 1600 किलोमीटर, ठीक है। अब बात करते हैं इसका पूरे के पूरे आकार की। देखो इधर देख लेते हैं, पश्चिम से पूर्व तक की लंबाई इसकी 1600 किलोमीटर। समूचा क्षेत्र त्रिभुज आकार का है। देखो वैसे अगर हम सारे पॉइंट मिलाएंगे तो त्रिभुज आकार नहीं बनेगा, लेकिन अगर मोटा मोटा ऐसे करके देखा जाए, ठीक है, ये करके, तो अब ये कैसा बन गया, अधिकतर जो क्षेत्र कवर कर रहा है वो इस त्रिभुज आकार में आ पा रहा है, ठीक है। तो इसका जो आकार माना गया है ना, कैसा माना गया है? त्रिभुज आकार माना गया है, ठीक है। तो इसका आकार कैसा है? त्रिभुज आकार। आगे इसका क्षेत्रफल देख लेते हैं। इसका जो समूह क्षेत्रफल है वो है बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, बहुत बड़ा आकार है, ठीक है। और स्वतंत्रता के बाद जो हमने और विस्तार से इसकी स्टडी करी, खुदाई करी, तो और हमें विस्तार से सब चीज़ें पता चली, ठीक है। तो स्वतंत्रता के बाद इसका विस्तार थोड़ा सा और बढ़ा, तो फिर हमें क्षेत्रफल भी बढ़ गया इसका, तो 20 लाख वर्ग किलोमीटर है, 20 लाख वर्ग किलोमीटर है। इतना बड़ा है कि इसका ये सभ्यता इतनी बड़ी है कि अगर हम मिस्र की सभ्यता से कंपैरिजन करें, किससे? मिस्र की सभ्यता से कंपैरिजन करें, तो ये 20 गुना बड़ी है उससे। कितनी? 20 गुना। और अगर मिस्र की सभ्यता को भी मिला लें, मिस्र की सभ्यता तो साथ में रखें और मेसोपोटामिया की सभ्यता को भी मिला लें, तभी भी उन दोनों सभ्यताओं को मिलाकर ये बारह गुना बड़ी है। कि दो, उन दोनों सभ्यताओं को अगर मिला भी लें तभी भी उनसे ये बारह गुना बड़ी है। और तो और पाकिस्तान से भी ये बड़ी है। किससे? पाकिस्तान से, पाकिस्तान से भी बड़ी सभ्यता है ये, ठीक है। पाकिस्तान का जो क्षेत्रफल है उससे भी बड़ी है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमारा इतना ही था। अगली वीडियो मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाली है जो डिटेल में स्टडी कर रहे हैं, तो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पहला पार्ट भी देखें, दूसरा पार्ट भी देखें, दूसरा पार्ट जरूर जरूर देखें, क्योंकि हड़प्पा स्थलों को तीन भागों में हम बांट के देखते हैं। प्राक हड़प्पा स्थल, <clears throat> हड़प्पा स्थल। हड़प्पा स्थल सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन जो डिटेल में जानना चाहते हैं वो उनको अच्छे से देखना पड़ेगा। और हड़प्पोत्तर स्थल जो हड़प्पा काल के बाद भी रहे। अब कुछ ऐसे स्थल भी होंगे जिनमें तीनों काल के से, मतलब जो पूर्वोत्तर में भी रहे हैं, फिर हड़प्पा काल में भी रहे हैं, सॉरी प्राक में भी रहे हैं, मतलब हड़प्पा काल से पहले भी और हड़प्पा काल के समय भी और हड़प्पा काल के बाद भी, कुछ ऐसे स्थल भी होंगे, तो उनको अलग से नोट डाउन करा देंगे। लेकिन कल को वीडियो देखना मस्ट बनता है। जो ये वीडियो देखें और डिटेल में जानकारी चाहते हैं, अच्छे से मेहनत करना चाहते हैं, वीडियो को पूरा देखें, पार्ट एक भी देखें, पार्ट दो भी देखें। तो पार्ट एक इसका मैं डाल देता हूँ, ठीक है, भाग एक, ठीक है, क्लास नंबर थर्टी नाइन है, ठीक है, पाँच बजे आपकी अपलोड हो ही जाती है, कभी कभी ऊपर नीचे हो जाता है, दो दिन से वीडियो पड़ी भी नहीं थी, उसके लिए सॉरी। तो भाई वीडियो को पूरा देखें, अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है, अच्छी लगे तो, वरना कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Thank you for watching.